नमस्कार, आप देख रहे हैं india news का डिजिटल चैनल इन खबर और मैं हूं आपके साथ अभिषेक पांडे। जी हाँ, बात करेंगे Article 370 के बारे में। Article 370 को लागू हुए यानी कि उसे खत्म किए हुए नई व्यवस्था को शुरू हुए जम्मू कश्मीर में अब पाँच दिन बीत चुके हैं। जी हाँ, पाँच दिन बाद अगर देखा जाए तो अभी हालात सामान्य से हैं, क्योंकि धारा 144 लगी हुई है, कर्फ्यू लगा हुआ है, लोगों की आवाजाही रुकी हुई है, फ़ोन बंद है, इंटरनेट बंद है, तो इस वजह से देखा जाए तो हालात सामान्य है क्योंकि कोई किसी से अभी कॉन्टैक्ट नहीं कर पा रहा है। अब ऐसे में बात करें कि घाटी में ये कहा जा रहा है कि अब जो हालात हैं वो सामान्य होने वाले हैं। वो कैसे होने वाले हैं? क्योंकि जो सरकार ने कुछ व्यवस्थाएं बंद की हैं उन व्यवस्थाओं को आज सरकार चालू करने जा रही है और जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं, जो घाटी के लोग हैं, उनको इस जो ये सभी व्यवस्थाएं हैं उनका लुत्फ़ अब वो उठा सकते हैं। तो अगर आपसे बात करते हैं पॉइंट के हिसाब से कि वो कौन सी ऐसी व्यवस्थाएं हैं जिनको आज सरकार वहाँ चालू करने जा रही है, तो उनमें से पहले नंबर पर आती है कि कश्मीर घाटी के अंदर आज पब्लिक ट्रांसपोर्ट चालू हो जाएगा। अभी तक घाटी में बाजार खुल रहे थे, सब्जी मेडिकल की दुकानें खुली हुई थी। दूसरा पॉइंट है, घाटी में धारा 144 लागू है, लेकिन आज से छूट मिलनी शुरू हो जाएगी। पहले भी लोगों को जरूरत का सामान ले जाने के लिए छूट मिल रही थी। जम्मू क्षेत्र में उधमपुर, सांबा के सरकारी और प्राइवेट स्कूल, कॉलेज आज खुलेंगे। स्कूलों के आसपास सुरक्षा बल तैनात रहेगा ताकि किसी तरह की दिक्कत ना आ सके। वहीं अगर चौथे पॉइंट की तरफ अगर बढ़ें, सभी सरकारी अफसरों को दफ्तर आने के निर्देश दिए गए हैं। ऐसे में पाँच दिन बाद सरकारी ऑफिस जो है वो खुलेंगे और जो सरकारी ऑफिसर्स हैं वो अपने काम पर लौटेंगे। वहीं आखिरी पॉइंट के बारे में बात करें तो जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाए पाँच दिन हो गए हैं। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, आज शुक्रवार है, ये नई व्यवस्था का पहला शुक्रवार है। ऐसे में नमाज अदा करने के लिए लोग मस्जिदों में जाएंगे। आ, पहले कई बार नमाज के बाद पत्थरबाजी की घटनाएं होती रही हैं, लेकिन इसलिए श्रीनगर में भी सुरक्षा बल की तैनाती की गई है। जी हाँ, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनके आधार पर आज जम्मू कश्मीर में और घाटी में कुछ बदलाव किए गए हैं। सरकारी ऑफिसर्स जो हैं वो अपने आ, काम पर लौटेंगे, स्कूल खुलेंगे, बच्चे स्कूल जाएंगे, कॉलेज खुलेंगे, लोग कॉलेज जाएंगे, दफ्तर भी खुले, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी अब वहाँ पे चालू हो चुके हैं। अब केवल अभी इंतजार इस बात का है कब वहाँ पे फ़ोन चालू होगा और इंटरनेट सेवाएं जो हैं वो कब चालू होंगी, क्योंकि फ़ोन और इंटरनेट को लेकर अभी कोई अपडेट नहीं आई है। फिर भी अब देखते हैं कि हालात को सामान्य होने में कितना समय लगता है। लगता है कि धीरे धीरे वो राह आ रही है कि हालात सामान्य होने जा रहे हैं, क्योंकि कल ही के संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ये भी कहा था कि ईद तक, यानी कि जो बकरी ईद आ रही है बारह अगस्त को, तब तक घाटी और जम्मू कश्मीर में जो हालात हैं वो लगभग सामान्य हो जाएंगे। और हम कोशिश करेंगे कि जो लोग बाहर रहते हैं या जो लोग घाटी में रहते हैं वो अपने परिवार वालों से मिल सकें, यानी कि त्यौहार के मौके पर। और हम कोशिश भी करेंगे जो बाहर रहते हैं उनको उनके परिवार से मिलाने की। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते हैं इस पूरे मामले पर अब अगली अपडेट क्या आती है। अगर कोई भी अपडेट आती है वो लेकर मैं आपके बीच जरूर आऊँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।